हेलो फ्रेंड्स, बाल विकास के अपने लास्ट वीडियो में हमने व्यक्तित्व परीक्षण के बारे में पढ़ा था, उसकी विधियाँ जानी थी कि किन किन विधियों से हम व्यक्तित्व का परीक्षण कर सकते हैं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे वैयक्तिक भिन्नता की, यानी कि Individual differences की। ठीक है, कई बार ये इसके बारे में आपको पहले भी बता चुका हूँ कि वैयक्तिक भिन्नता क्या होती है। तो किन्हीं भी दो व्यक्तियों का एक जैसा ना होना क्या कहलाता है, वैयक्तिक भिन्नता कहलाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, 2016 में और 19 में ही पूछा जा चुका है। ठीक है, तो जान लेते हैं कि वैयक्तिक भिन्नता किसे कहते हैं। किन्हीं दो व्यक्तियों का एक जैसी समानता रखते हुए भी मानसिक या संवेगात्मक रूप से भिन्न होना क्या कहलाता है, वैयक्तिक भिन्नता कहलाता है। अर्थात किन्हीं दो व्यक्तियों का एक जैसा ना होना क्या कहलाता है, वैयक्तिक भिन्नता कहलाता है। यह भिन्नता जुड़वा बच्चों में भी पाई जाती है। ठीक है, अगर वैयक्तिक भिन्नता की बात करें तो मैंने आपको बताया कि एक जैसी बहुत सारी समानता होती है किन्हीं भी दो व्यक्तियों में, लेकिन फिर भी उनका मानसिक रूप से संवेगात्मक रूप से भिन्न होना क्या कहलाता है, वैयक्तिक भिन्नता कहलाता है। ठीक है, कोई भी व्यक्ति दो हैं जो अलग-अलग हैं, डिफरेंसेस उनमें देखने को मिलते हैं, वही वैयक्तिक भिन्नता कहलाती है। यहाँ तक कि आपने जुड़वे बच्चे भी देखे होंगे जो जुड़वा होते हैं, उनमें भी कोई ना कोई चीज़ ऐसी होती है जिससे हम जो माता-पिता होते हैं उनकी पहचान जाते हैं कि ये बड़ा ये छोटा है। ठीक है, तो वही क्या कहलाती है, वही वैयक्तिक भिन्नता कहलाती है। ठीक है, जो डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं उन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं, वैयक्तिक भिन्नता कहते हैं। परिभाषाएँ देख लेते हैं। सबसे पहले स्किनर ने क्या कहा वो देख लेते हैं। तो स्किनर ने कहा है कि मापन किया जाने वाला व्यक्तित्व का प्रत्येक पक्ष वैयक्तिक भिन्नता कहलाता है। ठीक है, तो जो स्किनर थे इन्होंने कहा था कि जिसे भी हम माप सकते हैं, तो मापन किया जाने वाला व्यक्तित्व का प्रत्येक पक्ष क्या कहलाता है, वैयक्तिक भिन्नता कहलाता है। तो व्यक्तित्व के बारे में तो हमने पढ़ा ही है। ठीक है, तो व्यक्तित्व का कोई भी पक्ष जिसका मापन कर सकते हैं वो क्या कहलाएगा, वैयक्तिक भिन्नता कहलाएगा। जेम्स ड्रेबर ने क्या कहा वो देख लेते हैं। तो जेम्स ड्रेबर ने कहा था कि कोई भी दो व्यक्तियों का परस्पर एक सा ना होना क्या कहलाता है, वैयक्तिक भिन्नता कहलाता है। सिंपल सी डेफिनेशन है, याद हो जाएगी कि किन्हीं भी दो व्यक्तियों का परस्पर एक सा ना होना क्या कहलाता है, वैयक्तिक भिन्नता कहलाता है। ठीक है, नोट करने वाली चीज़ क्या है वो देख लेते हैं। तो नोट करने वाली चीज़ ये है कि वैयक्तिक भिन्नता पर सबसे पहले अध्ययन किसने किया था, तो गॉल्टन ने किया था अठारह सौ उन्यासी में। ये टेट के उससे इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कि सबसे पहले वैयक्तिक भिन्नता का अध्ययन किसने किया था, तो गॉल्टन ने किया था। कब किया था, तो 1879 में किया था। ठीक है, सबसे पहले इसका अध्ययन किया था। वैयक्तिक भिन्नता के प्रकार देख लेते हैं, कैसे डिफरेंस पाए जाते हैं ये सारी चीज़ें। तो देखिए वैयक्तिक भिन्नता के प्रकारों में सबसे पहला आ जाता है आपका शारीरिक स्तर पे। ठीक है, शारीरिक स्तर पे कैसे दो लोगों में भिन्नता पाई जाएगी, तो कोई गोरा हो सकता है, ठीक है, कलर, कोई काला हो सकता है, कोई लंबा होगा, कोई छोटा होगा, कोई मोटा होगा, ठीक है, कोई पतला होगा। तो शारीरिक स्तर पे ये भिन्नताएं देखने को मिलेंगी। जैसे आप अपने दोस्त से या अपने भाई से कंपेयर करें खुद को, तो हो सकता है कि कलर थोड़ा कम ज़्यादा हो, ठीक है, काला गोरा हो सकता है, ठीक है, या आप लंबे हो या वो लंबा हो, ऐसा हो सकता है, ठीक है, किसी का फ-, कोई ज़्यादा फैटी हो, ठीक है, कोई पतला है, तो ऐसे करके शारीरिक स्तर पे ये चेंजमेंट देखने को मिलते हैं। बालों को कलर भी थोड़ा बहुत अलग हो-, देखने को मिल सकता है, आंखों का कलर थोड़ा अलग से देखने को मिल सकता है। तो ये शारीरिक स्तर पे क्या है, वैयक्तिक भिन्नता है। अगर हम बात करें बुद्धि के स्तर पे, तो बुद्धि लब्धि जो होता है दो व्यक्तियों में अलग-अलग होती है। ठीक है, हो सकता है कि वो ज़्यादा होशियार हो या आप उससे ज़्यादा होशियार हो। ठीक है, जो आईक्यू होता है वो थोड़ा सा कम ज़्यादा हो सकता है। ठीक है, तो ये बुद्धि के स्तर पे हो गया वैयक्तिक भिन्नता।
फिर है संवेगात्मक स्तर पे। संवेगात्मक स्तर पे क्या है कि क्रोध, प्रेम, घृणा, आंतरिक स्तर का अलग होना, ठीक है। मतलब हो सकता है कि किस छोटे भाई को गुस्सा ज़्यादा आता हो या आपको गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता हो या आप हमेशा प्रेम से बातें करते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। तो इसमें भी क्या है, ये भी इंडिविजुअल डिफरेंस है, ठीक है, यानी कि वैयक्तिक भिन्नता है, दो व्यक्तियों में ये अलग-अलग पाई जाती हैं। विचारों के स्तर पे हम कह सकते हैं, जैसे विचारों का सकारात्मक एवं नकारात्मक होना। हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा निगेटिव रहते हो, आपका भाई बहुत पॉजिटिव रहता हो चीज़ों को लेकर, या आप वो बहुत पॉजिटिव, आप बहुत पॉजिटिव रहते हो, वो वो निगेटिव रहता हो, ठीक है। तो विचारों के स्तर पे ये वैयक्तिक भिन्नता देखने को मिलती है। व्यक्तित्व में सॉरी व्यक्तित्व में भिन्नता देखने को मिल सकती है, पर्सनैलिटी में, जैसे व्यक्ति का अंतर्मुखी, बहिर्मुखी, उभयमुखी होना। हो सकता है कि आप अंतर्मुखी हो, ठीक है, ज़्यादा बोलते चलते ना हो, किसी से दोस्त कम बनाते हो, अपने में लगे रहते हो, और आपका भाई बहुत ज़्यादा घुला मिला हो, वो बहिर्मुखी स्वभाव का हो, ठीक है, किसी से भी दोस्ती कर लेता है, किसी को भी कुछ भी बोल देता है, ठीक है। तो ये व्यक्तित्व में भिन्नता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये सारे पॉइंट्स याद रखना कि किस स्तर पर दो व्यक्ति जो है वो अलग-अलग देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो कहाँ पर वैयक्तिक भिन्नता देखने को मिलती है, तो संवेगात्मक स्तर पर वैयक्तिक भिन्नता देखने को मिल सकती है, विचारों के स्तर पर मिल सकती है, व्यक्ति व्यक्तित्व में भिन्नता देखने को मिल सकती है, शारीरिक स्तर पर देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो ये सारी वैयक्तिक भिन्नता के आधार है कि किन आधार पर वैयक्तिक भिन्नता दो व्यक्तियों में देखने को मिलती है। अब हम बात कर रहे थे कि कौन-कौन से कारक हैं जो वैयक्तिक भिन्नता को प्रभावित करते हैं। तो दो इंपॉर्टेंट कारक हैं जो वैयक्तिक भिन्नता को प्रभावित करते हैं, तो उनमें पहला आता है आपका वंशानुक्रम और दूसरा आता है आपका वातावरण, ठीक है। ये दो प्रमुख कारक हैं जो क्या करते हैं, दो व्यक्तियों को अलग करते हैं, ठीक है, उनमें वैयक्तिक भिन्नता उत्पन्न करते हैं। वंशानुक्रम की अगर हम बात करें तो ये सबसे प्रमुख कारक है। क्वेश्चन में एक नंबर में पूछेगा कि वैयक्तिक भिन्नता को प्रभावित करने वाले सबसे इंपॉर्टेंट कारक कौन सा है, तो वो वंशानुक्रम है। यह वंशानुक्रम विशेषताएं जो होती है वो माता-पिता से आती हैं, इनमें शारीरिक व मानसिक दोनों गुणों का स्थानांतरण होता है, ठीक है। तो अगर आपके अंदर कुछ भी गुण है तो सबसे ज़्यादा आपको किससे मिलेंगे, तो अपने माता-पिता से मिलेंगे, ठीक है। बॉडी का जो कलर है, ठीक है, बाल जो है, हेयर स्टाइल जो है, ये सारी चीज़ें किससे मिलती हैं, जीन्स के थ्रू मिलती हैं, अपने माता-पिता से मिलती हैं, ठीक है। आपकी बुद्धि लब्धि, आप कितने होशियार होंगे कितने नहीं होंगे, अगर माता-पिता होशियार हैं तो आप भी होशियार होंगे, अगर वो कम पढ़े लिखे हैं, कम होशियार हैं तो आप भी कम होशियार होंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, ठीक है। हाइट वाइट का भी चक्कर पड़ता है, अगर उनकी हाइट अच्छी है तो आपकी हाइट अच्छी होगी, उनकी हाइट कम है तो आपकी भी हाइट कम होगी। तो ये सारी चीज़ें किससे आती हैं, वंशानुक्रम से आती हैं। तो ये सबसे प्रमुख कारक है। वंशानुक्रम में जो विशेषताएं होती हैं वो माता-पिता से आती हैं, इनमें शारीरिक व मानसिक दोनों गुणों का स्थानांतरण होता है, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट कारक हो जाता है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट कारक कौन सा है, तो वो है वातावरण, ठीक है। व्यक्ति जैसे वातावरण में रहेगा वैसे ही बन जाएगा, ठीक है। जैसे कि अगर आप साउथ में रह रहे हैं तो वहाँ का कल्चर सीखेंगे वैसे बन जाएंगे, अगर आप नॉर्थ में रह रहे हैं तो यहाँ का कल्चर सीखेंगे आप ऐसे बन जाएंगे, ठीक है। सर्दी वाले इलाके में रह रहे हैं तो आप थोड़े गोरे रहेंगे, अगर बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो आप काले हो सकते हैं, जैसे अफ्रीका में चले जाएँ आप। तो वातावरण का भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, जैसे आप दोस्त बनाएंगे वैसे आप रहेंगे, ठीक है। अच्छे दोस्त बनाएंगे तो आपका बिहेवियर अच्छा रहेगा, बुरे दोस्त बनाएंगे तो आपका बिहेवियर वैसे हो जाएगा, ठीक है। तो वातावरण का बहुत प्रभाव पड़ता है। तो प्रमुख कारक वंशानुक्रम है और दूसरा सबसे प्रमुख कारक कौन सा है, तो वातावरण है।
इसके अतिरिक्त आयु, शिक्षा, परिपक्वता, लिंग भेद भी वैयक्तिक भिन्नता को प्रभावित करते हैं, ठीक है। तो आयु जैसे क्या, जैसे जैसे आपकी आयु बढ़ेगी तो आप मैच्योर होते रहेंगे तो उसका भी बहुत प्रभाव पड़ता है। अगर आप शिक्षित हैं तो उसका भी बहुत प्रभाव पड़ता है वैयक्तिक भिन्नता में। परिपक्व हैं यानी कि मैच्योर हैं तो उसका भी बहुत प्रभाव पड़ता है। लिंग भेद का भी प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो वैयक्तिक भिन्नता को प्रभावित करती हैं, ठीक है। तो इन पॉइंट्स को याद रखना है कि दो प्रमुख कारण कौन से हैं जो वैयक्तिक भिन्नता को प्रभावित करते हैं, तो वह आपका वंशानुक्रम और वातावरण। अब हम वैयक्तिक भिन्नता के रूप देख लेते हैं कि वैयक्तिक भिन्नता के कौन-कौन से रूप हैं। तो वैयक्तिक भिन्नता के दो रूप होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ये सीटेट के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। टेट में भी आता है, सीटेट में भी आता है, बहुत बार पूछा जाता है और इसमें हम लोग क्या रहते हैं, बहुत कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है। पहला आता है अंतर्व्यक्ति भिन्नता, इसे हम लोग क्या कहते हैं, तो इंट्रा Individual difference कहते हैं। और दूसरा होता है अंतर्व्यक्ति भिन्नता, इसे हम लोग इंटर Individual difference कहते हैं। दोनों के बारे में क्लियर कर लेना क्या चीज़ें हैं, ठीक है। ये आगे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करता है, ठीक है, जब कंफ्यूजन पैदा करता है जब हम सीटेट की तैयारी कर रहे होते हैं। अगर हम बात करें अंतर्वैयक्तिक भिन्नता की, तो इसमें क्या होता है कि इसका तात्पर्य एक ही व्यक्ति का अपनी दो योग्यताओं एवं गुणों में भिन्न होना समझा जाता है। जैसे किसी बालक में मूर्त बुद्धि और सामाजिक बुद्धि की तुलना में अमूर्त बुद्धि की मात्रा अधिक होना। कहने का मतलब है कि अब एक ही व्यक्ति की इसमें बात होगी, ठीक है। जब अंतर्वैयक्तिक भिन्नता की हम बात करेंगे तो इसमें क्या होता है, इसमें हम एक ही व्यक्ति की बात करते हैं और उसके दो गुणों में हम क्या करते हैं, भिन्नताएं देखते हैं, ठीक है, कि दो जो गुण है वो उसके अलग-अलग हैं। जैसे इसमें बताया गया कि मूर्त बुद्धि और सामाजिक बुद्धि की तुलना की अगर हम बात करें तो उसमें अमूर्त बुद्धि का जो ज्ञान है वो अधिक है। जैसे क्या है कि जो चीज़ें उसके सामने उपस्थित होती हैं उसके बारे में वो ज़्यादा नहीं सोच पाता, लेकिन वो आंखें बंद करता है तो जो चीज़ उसके सामने उपस्थित नहीं है उनके बारे में सोच लेता है, इसलिए वो अच्छा राइटर होगा, अच्छा चित्रकार होगा, ठीक है, वो चीज़ों के बारे में सोच लेता है, बना लेता है, ठीक है, जबकि वो चीज़ें उसके सामने उपस्थित नहीं होती। तो ये होता है अंतर्व्यक्ति भिन्नता, ठीक है, मतलब दो गुण जो है वो समान नहीं है। तो मूर्त बुद्धि उसके अंदर कम पाई जा रही है, सामाजिक बुद्धि उसके अंदर कम पाई जा रही है, लेकिन अमूर्त बुद्धि जो है वो उसके अंदर ज़्यादा पाई जा रही है। तो एक ही व्यक्ति में जब डिफरेंस देखे जाए तो वो अंतर्व्यक्तिक भिन्नता कहलाती है। और अंतर्व्यक्तिक भिन्नता किसे कहते हैं वो देख लेते हैं। जब एक व्यक्ति की योग्यता या गुणों को दूसरे व्यक्ति की गुणों से भिन्न होना अंतर्वैयक्तिक भिन्नता है। जब हम दो व्यक्तियों की बात करते हैं, दोनों में डिफरेंस देखते हैं, तो वो क्या कहलाता है, तो वो अंतर्वैयक्तिक भिन्नता कहलाता है। जैसे क्या कि दो बालक हैं, उनकी बुद्धि, रुचि, क्षमता, क्रिएटिविटी आदि का भिन्न होना, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, दो बच्चों को ले रहे हैं और उनके बारे में डिफरेंसेस देख रहे हैं कि ये क्रिएटिविटी में एक दूसरे से डिफरेंट है, ठीक है, बुद्धि लब्धि जो है वो ऊपर नीचे है दोनों की, रुचि जो है वो अलग-अलग है दोनों की, क्षमताएं दोनों की अलग-अलग हैं। तो जब दो व्यक्तियों की हम बात करते हैं, उनमें डिफरेंस देखते हैं, तो वो कहलाता है अंतर्वैयक्तिक भिन्नता। और जब हम एक ही व्यक्ति में दो गुणों में समानताएं और डिफरेंसेस देखते हैं तो वो क्या कहलाता है, तो वो कहलाता है आपका अंतर्वैयक्तिक भिन्नता, ठीक है। डिफरेंस याद रखना, अच्छे से चीज़ें क्लियर कर लेना, ठीक है। ये याद रखना कि जिसमें डॉट आ रहे हैं उसमें एक ही व्यक्ति में हम दो चीज़ें देखेंगे, दो चीज़ों में डिफरेंस देखते हैं। और जहाँ पे डॉट नहीं आ रहे, बीच में विसर्ग नहीं आ रही, उसमें हम क्या करते हैं, दो अलग-अलग व्यक्तियों में डिफरेंसेस देखते हैं, ठीक है। ऐसे करके आप ये चीज़ याद रख सकते हैं।
अब वैयक्तिक भिन्नता का शिक्षा में महत्व क्या होता है हम वो देख लेते हैं, ठीक है। तो वैयक्तिक भिन्नता का शिक्षा में बहुत महत्व होता है, क्या क्या महत्व है वो देख लेते हैं। देखिए 2023 में और 18 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं कि कौन कौन से महत्व होते हैं। तो पहला है कि शिक्षा की पाठचर्या के निर्माण में, ठीक है, जब सिलेबस बनाया जाता है तो दोनों तरीके के बच्चों को देखकर बनाया जाता है। किसी की आईक्यू जो होती है वो हाई होती है, किसी का कम होता है, तो उनके हिसाब से हम क्या करते हैं, बच्चों के में जो डिफरेंसेस होते हैं उनके हिसाब से हम लोग क्या करते हैं, सिलेबस का निर्माण करते हैं, ठीक है, जो पाठचर्या है उसका निर्माण करते हैं। दूसरा है शिक्षा के उद्देश्य निर्धारण में। अब हम क्या करते हैं, उद्देश्य निर्धारित कर लेते हैं। हमें पता कि कुछ बच्चे होशियार हैं, कुछ बच्चे थोड़े कमजोर हैं या वीक हैं, तो उनका हम क्या करते हैं, ग्रुप अलग बना देते हैं, उन्हें स्पेशल और अच्छे से पढ़ाते हैं चीज़ों को, और सही से बताते हैं, उन्हें क्लियर करते हैं, उन्हें इस अलग से टाइम देते हैं, ठीक है। तो उद्देश्य के निर-, निर्धारण करने में भी इसका बहुत महत्व होता है। फिर है कि छात्रों के वर्गीकरण में, वर्गीकरण कैसे करेंगे, अब आपने डिफरेंसेस आपको पता है कि कौन सा बच्चा होशियार है, कौन सा वीक है, तो आप वर्गीकरण कर सकते हैं उनका कि आपने क्या किया, जो वीक है बच्चे उनकी एक्स्ट्रा क्लास ले ली, तो उनका वर्गीकरण कर दिया किस हिसाब से कि वो कम इंटेलिजेंट है, उनका आईक्यू जो है वो कम है। तो वैयक्तिक भिन्नता जो करती है, क्या करती है, छात्रों के वर्गीकरण में भी विशेष महत्व रखती है। फिर है कि शिक्षण विधियों के चयन में, अब इनके हिसाब से हम लोग शिक्षण विधियों का चयन कर सकते हैं। जैसे कुछ बच्चे हैं जो कम सुन पाते हैं, ठीक है, आपने देख लिया कि शारीरिक रूप से भिन्न है दूसरों से, कम सुन पा रहे हैं, कम देख पा रहे हैं, तो उस हिसाब से उनके हिसाब से हम क्या कर रहे हैं, शिक्षण विधियों का चयन कर रहे हैं, ठीक है, चूज़ कर रहे हैं क्या ज़्यादा सुटेबल रहेगा उनको पढ़ाने में। फिर क्या है नेक्स्ट पॉइंट कि शिक्षण अधिगम सामग्री का चयन करने में कि कौन सी सामग्री का हमें यूज़ करना है, ठीक है, दृश्य सामग्री का यूज़ करना है, श्रव्य सामग्री का यूज़ करना है, ठीक है, या प्रोजेक्ट मेथड का यूज़ करना है, तो इन सभी के चयन करने में भी किसका इंपॉर्टेंस रहता है, तो वैयक्तिक भिन्नता का रहता है, ठीक है। तो वैयक्तिक भिन्नता का आपने महत्व देख लिया। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो देख लेते हैं। व्यक्ति अपनी बुद्धि, अभिरुचि, प्रेरणा आदि के आधार पर भिन्न होता है, यह किससे संबंधित है? चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, व्यक्तित्व, बुद्धि, वैयक्तिक भिन्नता, ऐसे करके चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे। और लिखा होगा कि व्यक्ति जो होता है वो अपनी बुद्धि, अभिरुचि, प्रेरणा आदि के आधार पर भिन्न होता है, तो इसका किससे संबंधित है ये? तो वैयक्तिक भिन्नता से संबंधित है, ठीक है। तो कोई भी व्यक्ति जो है वो अपनी बुद्धि, अभिरुचि, प्रेरणा आधार पे आदि के आधार पे क्या होता है, दूसरे व्यक्ति से भिन्न होता है। तो ये वैयक्तिक भिन्नता की बात हो रही है यहाँ पर। दूसरा है कि शारीरिक दृष्टि से रंग, रूप, आकार, रुचि, उपलब्धि आदि की भिन्नता वैयक्तिक भिन्नता है। ये किसने कहा है? तो ये टायलर ने कहा है, ठीक है। ये चीज़ याद रखना कि किसने कहा था, तो ये टायलर ने कहा था। टायलर के अनुसार क्या है कि शारीरिक दृष्टि से रंग, रूप, आकार, रुचि, उपलब्धि आदि की भिन्नता वैयक्तिक भिन्नता है, ये टायलर ने कहा है। तो इसी के साथ ये जो टॉपिक आपका वैयक्तिक भिन्नता का कंप्लीट होता है। ईजी टॉपिक है, ज़्यादा टफ नहीं है, ठीक है। वैयक्तिक भिन्नता का शिक्षा में महत्व अच्छे से पढ़ लेना, क्या क्या महत्व है। तो हम लोग सिलेबस का निर्माण करते हैं, उद्देश्य का निर्धारण करते हैं, वर्गीकरण करते हैं छात्रों का, जो शिक्षण विधियाँ होती हैं उनका हम चयन करते हैं और शिक्षण अधिगम सामग्री का चयन करते हैं। तो इसलिए हमें वैयक्तिक भिन्नता का इंपॉर्टेंस है उसमें, ठीक है, शिक्षा में।
दो रूप होते हैं, कौन से? अंतर्वैयक्तिक भिन्नता और अंतःवैयक्तिक भिन्नता, ठीक है। तो दोनों में डिफरेंस याद रखना। इसमें विसर्ग आ जाए तो समझ लो एक ही व्यक्ति के दो गुणों की बात हो रही है, उनमें डिफरेंस देख रहे हैं। और अंतःवैयक्तिक भिन्नता की बात हो जिसमें विसर्ग नहीं आ रही, उसमें हम क्या करते हैं, दो अलग-अलग व्यक्तियों के गुणों की बात करते हैं, ठीक है, उनमें डिफरेंसेस देखते हैं। फिर हमने देखा कि वैयक्तिक भिन्नता को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। तो पहला सबसे इंपॉर्टेंट कारक है वंशानुक्रम, दूसरा है वातावरण, ठीक है। तो इनके बारे में आप लिख लेंगे किस किस आधार पर वैयक्तिक भिन्नता पाई जाती है व्यक्तियों में, ठीक है। तो संवेगात्मक स्तर पर देखी जा सकती है, विचारों के स्तर पर वैयक्तिक भिन्नता पाई जा सकती है, ठीक है। व्यक्तित्व में भिन्नता देखने को मिल सकती है, ठीक है। कोई अंतर्मुखी है, कोई बहिर्मुखी, कोई उभयमुखी है, या विचारों में देखें तो कोई सकारात्मक ज़्यादा पॉजिटिव रहता है, कोई निगेटिव रहता है। संवेगात्मक स्तर में किसी को गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, तो कोई दूसरे से हमेशा घृणा करता रहता है, तो ये चीज़ें अलग-अलग पाई जाती हैं। फिर है कि बुद्धि के स्तर पर कि कोई का बुद्धि लब्धि जो है बहुत अच्छी है, ठीक है, प्रतिभाशाली मारा है, कोई मूढ़ बुद्धि मारा है या मंद बुद्धि मारा है, ठीक है। शारीरिक स्तर पे कोई गोरा है, कोई काला है, ठीक है, कोई लंबा है, कोई छोटा है, ऐसे करके हम देख सकते हैं वैयक्तिक भिन्नता। और क्या है कि सब इंपॉर्टेंट नोट करने वाली जो चीज़ थी याद रखना कि वैयक्तिक भिन्नता पे सबसे पहले जो अध्ययन था वो किसने किया था, गॉल्टन ने किया था, कब, अठारह सौ उन्यासी में, ठीक है। जेम्स डेविड ने परिभाषा दी थी कि कोई भी दो व्यक्तियों का परस्पर एक सा ना होना क्या कहलाता है, वैयक्तिक भिन्नता कहलाता है। इसके अनुसार इंपॉर्टेंट है याद रखना कि मापन किया जाने वाला व्यक्तित्व का प्रत्येक पक्ष क्या कहलाता है, वैयक्तिक भिन्नता कहलाता है। ये टेट के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो क्लियर हो गया ये टॉपिक, यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.